हेलो गाइस 120 शब्द प्रति मिनट hindi dictation स्टार्ट होगी फाइव सेकेंड बाद। स्टार्ट। महोदय कॉमा मैं यहाँ यह भी कहना चाहूँगा कि स्थिरता का अर्थ गलती से जड़ता नहीं समझ लिया जाना चाहिए स्टॉप सुधारों के मूल में यह बात समझनी होती है कि परिवर्तन आवश्यक है स्टॉप भारत में स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद से हम जिन आर्थिक नीतियों पर चले कॉमा उनसे हम विकास के ऐसे सोपान पर पहुँच गए कि जिससे 2001 तक हमारा काम अच्छी तरह चलता रहा स्टॉप इससे पहले भी परिवर्तन की आवश्यकता अनुभव की गई थी और 80 के दशक के अंत में परिवर्तन शुरू भी किए गए थे स्टॉप उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे के संकट से तो इस प्रक्रिया में तेज़ी आ गई स्टॉप अपनी पिछली नीति से हमें जो सफलताएं मिली थी कॉमा ये सुधार उसी पर आधारित थे स्टॉप यदि हम दो उन्नीस सौ इक्यानवे के नियमनों को दूर कर सकें और उदारीकरण को जारी कर सकें तो इसका कारण यह था कि प्रधानमंत्री के बुद्धिमत्तापूर्ण मार्गदर्शन में स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद से हमारी अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों ने प्रगति करके एक आंतरिक शक्ति प्राप्त कर ली थी स्टॉप उनका घोषणा पत्र कॉमा पार्टी का उन्नीस सौ इक्यानवे का घोषणा पत्र इस बात का स्पष्ट और बिल्कुल सही द्योतक है कि क्या आने वाला है स्टॉप कृषि में अपनी प्रगति के फलस्वरूप हम आत्मनिर्भर हो गए थे कॉमा हमारे उद्योग इतने मजबूत बन गए थे कि बाहर के विदेशी संपर्क को वे झेल सकें, प्रतियोगिता के क्षेत्र में भी और सहयोग के क्षेत्र में भी स्टॉप हमारी नीति में एक निरंतरता बनी रही है जिसके परिणामस्वरूप हमें अपने सुधारों के लिए आधार मिला है स्टॉप जो नई आवश्यकताएं आ रही थी और जो वास्तविकताएं सामने दिख पड़ रही थीं कॉमा ये सुधार उन्हें देखते हुए किए गए थे स्टॉप मुझे यह कहने में कोई संकोच नहीं कि भविष्य में भी हमारे सुधारों का सिलसिला इस बात पर निर्भर करेगा कि हमारे सामने कैसी घरेलू ज़रूरतें आ रही हैं स्टॉप पैरा।
जैसे जैसे हम इन सुधारों पर चलते जाएंगे कॉमा तो जहां कहीं उनकी कमियां नज़र आएंगी कॉमा उन्हें दूर करने की चेष्टा की जाएगी। स्टॉप मैं सुधारों को बेहतर बनाने के लिए दिए गए सभी सुझावों का स्वागत करूंगा कॉमा चाहे वे आप सबसे मिलें कॉमा चाहे मेरे साथी राजनीतिक नेताओं से कॉमा चाहे व्यवसाय विशेषज्ञों से मिलें कॉमा चाहे जनता से। स्टॉप और यह सब हमारी सुधारों की नीति के अनुरूप होगा और वास्तव में तो यह उस नीति को मजबूत बनाएगा कॉमा कभी उस नीति को परिशुद्ध करने पर जोर देकर और कभी उसमें मानव हित का ध्यान देकर कॉमा और ये दोनों पहले दिन से ही हमारी नीति का एक भाग थे। स्टॉप इस संबंध में मैं हाल में उस वाद विवाद की चर्चा करना चाहूँगा जिसमें सुधारों की आलोचना की गई है। स्टॉप यह कहा गया है कि नई नीतियों से जनता के अपेक्षाकृत गरीब वर्गों को कोई लाभ नहीं हुआ। स्टॉप कॉलेज के दिनों में मैंने भी इस बात का अनुभव किया है कि दिन में एक बार खाना मिलने का क्या अर्थ होता है। स्टॉप इसलिए गरीबों के बारे में मेरी चिंता सचमुच वास्तविक है। स्टॉप पैरा महोदय कॉमा स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद के सभी दशकों में सरकार ने गरीबी से जूझने की चेष्टा की है। स्टॉप इस समस्या पर अब तक काबू न पा सकने का एक महत्वपूर्ण कारण यह है कि हम वृद्धि और प्रगति की उस दर को प्राप्त नहीं कर सके जो पर्याप्त ऊंची हो। स्टॉप इस वृद्धि और प्रगति के जो लाभ पहुंचे हैं कॉमा उनसे समस्या हल नहीं हुई। स्टॉप इन सुधारों का उद्देश्य यह है कि हमारी वृद्धि की दर की रफ्तार त्वरित हो जाए। स्टॉप परंतु चूंकि वृद्धि के लाभ पहुंचने में काफ़ी समय लगता है कॉमा इसलिए मैंने यह फैसला किया कि केवल गांव के स्तर पर अलग से साधनों का एक पार्श्व टीका लगाया जाए ताकि पहले के मुकाबले गांवों के गरीब लोगों के लिए रोजगार पैदा करने तथा उनकी शिक्षा कॉमा स्वास्थ्य और अन्य सामाजिक समस्याओं पर कहीं अधिक ध्यान दिया जा सके। स्टॉप इसे बाईपास मॉडल कहा जाने लगा है जो गांवों में गरीबों के एक महत्वपूर्ण कारण पर ध्यान देता है अर्थात वर्ष भर गांव में पूर्ण रोजगार का अभाव जिसके फलस्वरूप रोजगार ढूंढने के लिए गांव वाले गांव छोड़कर शहरों की ओर जाने को विवश होते हैं। स्टॉप पैरा विश्व भर में आम तौर पर सुधारों के साथ मुद्रास्फीति आती है स्टॉप उसकी कठिनाइयों को पूरी तरह मिटाने की बात तो नहीं हो सकती, परंतु उन्हें कम करने के लिए मैंने नए सिरे से मज़बूत बनाई गई सार्वजनिक वितरण प्रणाली को लागू किया है, जिसके अंतर्गत गरीब लोगों को अनाज विशेष रियायती दरों पर दिया जाएगा। स्टॉप मुसीबत में पड़े कारखानों के मजदूरों की सुरक्षा के लिए राष्ट्रीय नवीकरण कोष शुरू किया गया है। स्टॉप मुद्रास्फीति को न्यूनतम करने का कोई भी प्रयास छोड़ा नहीं गया। स्टॉप मैं यह चर्चा आपको इस बात की जानकारी देने के लिए नहीं कर रहा कि हमने क्या किया है, बल्कि इस बात पर जोर देने के लिए कर रहा हूँ कि हमने आँख मूंद कर ये सुधार नहीं किए, बल्कि इस बात पर अच्छी तरह विचार करने के बाद किए हैं कि क्या कठिनाइयाँ सामने आ सकती हैं और इस दिशा में समझते बूझते हुए प्रयास किए हैं कि उन कठिनाइयों को किस तरह कम किया जा सकता है ताकि इन सुधारों का लाभ समाज के सभी वर्गों तक पहुंच सके। स्टॉप पैरा अंततः इन सुधारों की कसौटी यह होगी कि ये लाभ सभी तरफ पहुंचे हैं या नहीं। स्टॉप जब तक इन सुधारों का लाभ व्यापक रूप से नहीं पहुंचे कॉमा मैं ज, मैंने जनता के उन वर्गों के हितों के लिए विशेष योजनाएं बनाई हैं जिन तक ये लाभ पहुंचने में समय लगता है। स्टॉप मेरे लिए वृद्धि की दर के आंकड़ों का कोई मतलब नहीं। स्टॉप मैंने तो शुरू से मानव हितों पर ध्यान दिया है और इसी दिशा में हमने अपने प्रयास आगे बढ़ाए हैं। स्टॉप आज ज़रूरत इस बात की है कि हम बड़ी सावधानी पूर्वक यह देखें कि समय समय पर हमारे सामने क्या बाधाएं आ सकती हैं और उनको तत्काल और प्रभावकारी ढंग से दूर करें। Full stop.